हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोहित और आप देख रहे हैं music country music academy channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि music production के लिए हमें क्या-क्या पीसी रिक्वायरमेंट्स की ज़रूरत होगी। तो इस वीडियो के अंदर हम पीसी हार्डवेयर्स की बात करेंगे, कुछ मिथ्स की बात करेंगे, कुछ फैक्ट्स की बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो फ्रेंड्स, पीसी रिक्वायरमेंट्स टोटली आपके ऊपर डिपेंड करते हैं। अब आप सोचोगे कि आपके ऊपर कैसे डिपेंड करते हैं। पीसी रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो आपके लेवल के ऊपर डिपेंड करते हैं कि आप music production beginner level पे कर रहे हैं या फिर एडवांस लेवल पे कर रहे हैं या फिर इंटरमीडिएट लेवल पे कर रहे हैं। अब आप सोचोगे कि लेवल्स कैसे डिसाइड करते हैं पीसी हार्डवेयर्स। मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि लेवल्स ही डिसाइड करते हैं आपका प्रोजेक्ट कितना बड़ा होगा। तो सबसे पहले हम बिगिनर लेवल की बात करते हैं। बिगिनर लेवल में मेन चीज़ क्या होती है, स्टार्ट करना होता है। जब मैंने स्टार्ट किया था तो मैंने डुअल कोर प्रोसेसर से किया था। आप I three use कर सकते हैं जो आज की जनरेशन में आ रहे हैं, उनको यूज़ करके आप अपनी music production स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि मेन चीज़ जो होती है बिगिनर के लिए वो होती है स्टार्ट करना और कुछ सीखना। तो फ्रेंड्स, बिगिनर्स के लिए कुछ ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स नहीं होंगी। आप I three processor से स्टार्ट कर सकते हैं, फोर जी बी रैम और स्टोरेज जो है वो आपके ऊपर डिपेंड करती है, फाइव हंड्रेड जी बी ले सकते हैं या फिर आप वन टी बी ले सकते हैं। बिगिनर को जो है स्टार्ट करना होता, अगर उसे म्यूज़िक बनाना आ रहा होता तो वो इंटरमीडिएट या फिर प्रोफेशनल लेवल का होता। और जैसे अगर आप कोई डॉ यूज़ करते हैं, जैसे आप एफ एल यूज़ कर रहे हैं या फिर एबल्टन यूज़ कर रहे हैं या फिर कोई और विंडोज़ का या फिर मैक का कोई भी आप डॉ यूज़ कर रहे हैं, जैसे लोगों ने मिथ बना रखा है कि फोर जी बी रैम से ऊपर ही डॉ चलते हैं, नहीं तो नहीं चलते, ऐसा कुछ नहीं है। आइडियल ही अगर आप न्यू प्रोजेक्ट ओपन करते हैं तो वो कुछ भी रिक्वायरमेंट्स नहीं मांगते हैं डॉ, जब तक आप उसके ऊपर वर्क नहीं करते हैं अपने लेवल के हिसाब से। तो फ्रेंड्स, इंटरमीडिएट और प्रोफेशनल लेवल की बात करने से पहले मैं आपके कुछ मिथ जो हैं वो क्लियर कर देता हूँ। जैसे मेरे पास काफ़ी सारे लोगों के फ़ोन्स आते हैं, मैसेज आते हैं कि सर हम रैम इंक्रीज़ करा लेंगे तो जो हमारा जो पीसी है वो music production के लिए रेडी हो जाएगा या फिर नहीं होगा। बहुत से लोगों ने जो मिथ बना रखा है कि अगर आप रैम इंक्रीज़ करा लेंगे तो आपका जो है म्यूज़िक, जो आपका जो पीसी है वो music production के लिए रेडी हो जाएगा, बट ऐसा नहीं होता है बहुत सारे केसेस में। क्यों नहीं होता वो मैं आपको बताता हूँ। तो रैम, प्रोसेसर और स्टोरेज जो है वो कंबाइन होके जो है वो वर्क करती हैं। अब मैं आपको एक एग्जांपल के साथ बताता हूँ कैसे। अब मेरे को कोई इंस्ट्रूमेंट जो है वो ऐड करना है कॉन्टैक्ट के अंदर, मैं कॉन्टैक्ट का एग्जांपल ले रहा हूँ। अगर मेरे को कोई इंस्ट्रूमेंट ऐड करना है कॉन्टैक्ट के अंदर तो वो लोड होने में कितना टाइम ले रहा है वो हमारी स्टोरेज के ऊपर डिपेंड करता है। उसको प्रोसेस किस तरीके से किया जा रहा है वो हमारे प्रोसेसर के ऊपर डिपेंड करता है, और उसे रन किस तरीके से किया जा रहा है वो हमारी रैम के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप ये गलतफहमी हटा दीजिए कि रैम इंक्रीज़ कराने से जो है वो आपका पीसी जो है प्रोडक्शन रेडी हो जाएगा।
ऐसा ज़्यादातर केसेस में नहीं होगा। अगर आपका प्रोसेसर छोटा है, आप रैम चाहे बारह जी बी करा लीजिए चाहे सोलह जी बी करा लीजिए, उससे कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। अगर खाली रैम से फ़र्क पड़ रहा होता तो जो हमारी जो डॉ की कंपनी है, जैसे एबल्टन हो गई या फिर एफ एल स्टूडियो हो गई या फिर कोई और कंपनी हो गई, वो डॉ के अंदर जो है सी पी यू यूजेस का मीटर ऐड नहीं करती। मैं आपको फ़ोटो दिखा दूंगा कैसे कैसी होती हैं डॉ के अंदर। तो प्रोसेसर भी काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है, रैम भी मैटर करती है और हमारी स्टोरेज भी जो है मैटर करती है। अब हम बात करते हैं हमारे इंटरमीडिएट और प्रोफेशनल लेवल की। तो फ्रेंड्स, इंटरमीडिएट और प्रोफेशनल लेवल को मैं कंबाइन करके बताऊंगा, क्योंकि अगर आप इंटरमीडिएट लेवल पे हैं तो आप प्रोफेशनल पे भी जल्दी जाएंगे, अपग्रेड करेंगे जल्दी। तो फ्रेंड्स, पहले हम प्रोसेसर की बात करेंगे। प्रोसेसर आप आई फाइव, सिक्स, सेवन्थ या फिर एट्थ जनरेशन को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप आई सेवन लेते हैं तो ये आपके लिए और ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा, और अगर आप उससे ज़्यादा अपग्रेड कराना चाहते हैं तो ये आपके बजट के ऊपर आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। अब हम रैम की बात करते हैं। रैम एटलीस्ट एट जी बी चाहिए ही चाहिए, और twelve G B, sixteen G B, thirty two G B बाकी आप अपने बजट के हिसाब से इस चीज़ को देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं स्टोरेज की। स्टोरेज के लिए हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, जैसे एक हार्ड डिस्क और दूसरा एस एस डी। तो अगर हम एस एस डी लेने जाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ती है हार्ड डिस्क के कंपैरिजन में। तो जैसे मैंने क्या कर रखा है अपने लैपटॉप के अंदर, मैंने दोनों चीज़ें इंस्टॉल करा रखी हैं, टू फोर्टी जी बी की एस एस डी और वन टी बी की हार्ड डिस्क। जो मेरी विंडोज़ वगैरह या फिर जो मेरे डोज हैं, एबल्टन या फिर और कोई डो या फिर मेरी प्लगइन्स वगैरह जो हैं वो मेरी एस एस डी के अंदर इंस्टॉल हैं, और बाकी जो मेरी लाइब्रेरीज़ हैं वो मेरी हार्ड डिस्क के अंदर इंस्टॉल हैं। तो आप अपने बजट के हिसाब से अपनी स्टोरेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। आई थिंक जो आपके क्वेश्चंस थे और जो आपके मिथ थे वो इस वीडियो से क्लियर हो गए होंगे। और अगर आपको advance music production सीखनी है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो जाएंगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, क्योंकि शेयर करने से ही नॉलेज बढ़ती है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपकी कोई क्वारी है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं।